फ़िल्म टी वायरस की उत्पत्ति की व्याख्या करते हुए एलिस के साथ शुरू होती है। डॉक्टर जेम्स मार्कस अपनी बेटी एलिसिया का इलाज करना चाहते थे, जो प्रोजेरिया से पीड़ित थी। मार्कस ने umbrella corporation के भीतर एक इलाज बनाया, लेकिन जल्द ही उनके सहयोगी डॉक्टर अलेक्जेंडर इसाक द्वारा उनके साथ विश्वासघात किया जाएगा। मार्कस वायरस के विनाशकारी प्रभावों को देखकर कार्यक्रम को बंद करना चाहते थे। इसहाक के पास अम्ब्रेला के सीईओ एल्बर्ट वेस्कर हैं, जिन्होंने मार्कस को मौत के घाट उतार दिया, और इसहाक बाद में एलिसिया के अभिभावक बन गए और कंपनी के उनके हिस्से को पकड़ लिया। इसहाक ने एलिसिया की समानता में रेड क्वीन का निर्माण किया और टी वायरस को raccoon city में फैलने दिया, और महीनों के भीतर अगले दस वर्षों में पूरा ग्रह संक्रमित हो जाएगा। शुरुआती दृश्य में एलिस वाशिंगटन डीसी के खंडहरों में अकेले घूम रही है। वह पानी का एक तालाब ढूंढती है और एक संक्रमित उत्परिवर्ती द्वारा हमला किए जाने से पहले पीना शुरू कर देती है। एलिस किसी तरह अपने हमलों से बचने का प्रबंधन करती है और फिर एक कमरे में जाती है जहाँ वह देखती है कि कुछ बाहर आने की कोशिश कर रहा है। वह वहाँ से भागती है और एक कार ढूंढती है। अचानक एक उड़ता हुआ राक्षस झपट्टा मारता है और एलिस को मारने की कोशिश करता है, लेकिन वह कार स्टार्ट करती है और भाग जाती है। राक्षस एलिस का पीछा करता है। वह इससे आगे निकल जाती है और रैंप से उतरकर दीवार से टकरा जाती है। यह अभी भी जीवित है, लेकिन एलिस को कार के पिछले हिस्से में एक मिट्टी जैसा बम मिलता है। वह इसे विस्फोट करती है और राक्षस को उड़ा देती है। एलिस एक इमारत में प्रवेश करती है और लाल रानी से मिलती है। वह जानती है कि वेस्कर ने तीन हफ़्ते पहले वाशिंगटन में एलिस और अन्य बचे लोगों को धोखा दिया था, पिछली फ़िल्म प्रतिशोध की घटनाएँ। रेड क्वीन एलिस को बताती है कि raccoon city के खंडहरों में the hive of the Umbrella Corporation के भीतर स्थित एक एयरबोर्न एंटीवायरस है और उसके पास वहाँ पहुँचने और उसे बाहर निकालने के लिए 48 घंटे हैं, अन्यथा अम्ब्रेला बचे लोगों के खिलाफ एक आखिरी हड़ताल शुरू करेगी। जब एलिस सवाल करती है कि रेड क्वीन उसकी मदद क्यों करेगी तो वह एलिस के पीछे एक म्यूटेंट की ओर इशारा करती है। एलिस उसके सिर को उसके शरीर से अलग करती है। वह उससे पूछती है कि आप मेरी मदद क्यों करेंगे? लाल रानी बताती है कि मेरी प्रोग्रामिंग मुझे छाता निगम को नुकसान पहुँचाने की अनुमति नहीं देगी और इसे वहाँ छत्ते तक पहुंचाएगी, आपको वहाँ अपना जवाब मिल जाएगा। एलिस एक चोरी की कार में raccoon city के खंडहरों की ओर अपना रास्ता बनाती है, लेकिन अम्ब्रेला भाड़े के सैनिकों द्वारा बिछाए गए जाल में फंस जाती है। वह छाता बाइक और उनके सैनिकों को देखती है, अचानक वे एलिस पर हमला करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वह ऊपरी हाथ लेती है और उनके शरीर को लात मारती है और उन्हें गोली मारती है। वह उनकी मोटरसाइकिलों में से एक को लेने की कोशिश करती है, लेकिन यह केवल छाता ऑपरेटरों के लिए काम करती है, इसलिए यह उसे इलेक्ट्रोक्यूट करता है और उसे बाहर निकाल देता है। कई घंटे बाद, एलिस एक काफिले के अंदर अन्य बचे लोगों के साथ जागती है जिन्हें पकड़ लिया गया है। वह इसहाक द्वारा अभिवादन किया जाता है। एलिस पहले सवाल करती है कि उसे मारने के बाद भी वह कैसे जीवित है विलुप्त होने में। लेकिन उसे पता चलता है कि उसने उसके एक क्लोन को मार डाला। इसहाक के काफिले के पीछे एलिस के हाथ बंधे हैं, इसलिए उसे दौड़ना पड़ता है क्योंकि हज़ारों मरे हुए लाश उसका पीछा कर रहे हैं। इसहाक उसे बताता है कि हम 12 घंटे से अधिक समय में एक प्रकार का जानवर शहर पहुँचते हैं।
इसलिए मैं जानना चाहता हूँ कि आप क्या जानते हैं, यदि आप मुझे नहीं बताते हैं तो आपकी स्थिति वैसी ही होगी। वह वापस काफिले पर चढ़ जाती है और इसहाक के गुर्गों से लड़ना शुरू कर देती है। वह कई सैनिकों को मार देती है और उन्हें लाश को खिलाने के लिए फेंक देती है। अंत में, इसहाक खुद एलिस को लेने के लिए बाहर निकलता है। एक संक्षिप्त लड़ाई के बाद, एलिस उसका हाथ काट देती है ताकि वो मोटरसाइकिल पर नियंत्रण कर सके और भाग निकल सके। इसहाक की सेना ने एलिस को बंदूकों और रॉकेट लॉन्चरों से मारना शुरू कर दिया, लेकिन एलिस सफलतापूर्वक बच निकली। एलिस raccoon city के खंडहर में आती है और देखती है कि the hive ज़मीन में एक बड़े गड्ढे के दूसरी तरफ़ है। वह आगे बढ़ती है और कुछ बचे लोगों द्वारा स्थापित जाल की चपेट में आ जाती है। उसे डॉक्टर रेजर क्रिश्चियन और कोबाल्ट द्वारा लिया जाता है। वे एलिस को बंदी बनाने की कोशिश करते हैं जब तक कि क्लेयर रेडफील्ड बाहर नहीं निकलता और एलिस को देखता है। डॉक्टर एलिस का इलाज करता है और उसे पता चलता है कि उसने और क्लेयर ने एक रिश्ता बना लिया है। क्लेयर बताती है कि कैसे वह अरकाडिया जहाज़ पांचवी फ़िल्म प्रतिशोध की शुरुआत में पर छाता संचालकों से दूर हो गई। एलिस इलाज पाने के लिए the hive पर हमला करने के अपने इरादों और योजनाओं के बारे में बताती है। इस बीच, इसहाक अम्ब्रेला सैन्य काफिले को raccoon city की ओर ले जाता है, जिसमें मरे नहीं बारीकी से पीछा करते हैं। बचे हुए लोग आसन हमले के लिए तैयार हैं। एलिस एक मैकेनिक अबीगेल से मिलती है, जिसने ठिकाने में अधिकांश मशीनरी का निर्माण किया था। उसकी मदद से बचे हुए लोग जाल का निर्माण करते हैं, क्योंकि मरे नहीं बंद होने लगते हैं। बचे लोगों ने उन पर भारी मात्रा में मलबे को भेजने के साथ साथ मरे हुए भीड़ में गैसोलीन के ज्वलनशील बैरल लॉन्च किए। एक महिला उत्तरजीवी ठिकाने की ओर भागने लगती है। समूह उसे बचाने की कोशिश करता है, लेकिन गेट तक पहुँचने से पहले इसहाक ने उसे गोली मार दी है। बचे हुए लोग हाइव कोबाल्ट की ओर अपना रास्ता बनाना शुरू कर देते हैं और मरे हुए लोगों द्वारा खाए जाते हैं। एलिस इसहाक के एक गुर्गे थॉमस से लड़ता है। जब तक एलिस ने उसे गोली नहीं मारी, तब तक वह लगभग उस पर हावी हो गया। वे थॉमस को काफिले के पीछे बाँध देते हैं, लेकिन वह एलिस की तरह तेज नहीं है और वह ज़ॉम्बी फ़ूड बन जाता है। एलिस और उसका समूह मरे की दो और सेनाओं को सीधे उनकी ओर बढ़ते हुए देखता है, इसलिए उन्होंने the hive की ओर अपना रास्ता बनाना शुरू करने का फैसला किया। इसहाक ने वेस्कर, जो रेड क्वीन के साथ अम्ब्रेला की मुख्य इमारत से काम कर रहा है, को सेरबरस कुत्तों को जीवित बचे लोगों पर हमला करने के लिए भेजने का आदेश दिया। ईसाई कुत्तों में से एक द्वारा कुचला जाता है और बाकी समूह नदी में कूदकर भाग जाता है। टीम the hive के अंदर जाती है और उसका सामना अब एक मरे हुए ईसाई से होता है। जैसे ही दीवारें बंद होने लगती हैं, वह इमारत में टीम का पीछा करता है। एलिस क्रिश्चियन से लड़ता है और दीवारों के करीब आने से पहले बाहर निकल जाता है। जैसे ही वे आगे बढ़ते हैं, उनका सामना एक कंप्यूटर से होता है जिसमें रेड क्वीन उनसे बात कर रही होती है। यह पूछे जाने पर कि वह उनकी मदद क्यों कर रही है, रेड क्वीन समूह को अम्ब्रेला में एक बोर्ड बैठक की एक वीडियो फ़ाइल दिखाती है जिसमें इसहाक ने निर्णय लिया है कि उन्हें आगे बढ़ना चाहिए और स्वेच्छा से सर्वनाश शुरू करना चाहिए और उनमें से सबसे मज़बूत बचे लोगों को बाहर निकालना चाहिए। रेड क्वीन इसे जो करने के लिए प्रोग्राम किया गया था, उसके खिलाफ जाने के रूप में मानती है। वह एलिस को एक ईयरपीस लेने के लिए कहती है ताकि वह उसे सूचित कर सके कि उनके बीच एक छाता मुखबिर है। टीम को रोटेटिंग फ़ैन से गुजरना होगा। वेस्कर ने इसे उल्टा कर दिया है, जिससे पंखा विपरीत दिशा में हवा को चूसता है और टीम को अपनी ओर खींचता है।
एलिस अबीगेल को खींचे जाने से पहले पकड़ लेती है, लेकिन अबीगेल उस बैग पर अपनी पकड़ खो देती है, जिसे वह पकड़े हुए है, और वह पंखे से कट जाती है। टीम अपने गंतव्य के करीब पहुँचती है। वे कुछ झरोखों से रेंगते हैं जिससे कुछ सदस्य जाल के दरवाजों से गिरते हैं। एलिस और रेजर एक कमरे में गिर जाते हैं जहाँ एक उत्परिवर्ती जानवर द्वारा रेजर को मार दिया जाता है। एलिस इसे कई बार गोली मारता है, लेकिन यह मरता नहीं है। एलिस जानवर से लड़ती है और अंत में उसे मार देती है। एलिस, क्लेयर और डॉक के तीन बचे हुए लोग मूल इसहाक पहले से एक और क्लोन था का सामना करने के लिए सुविधा के शीर्ष तल पर पहुँच गए। एलिस अपने निपटान में एक आइस पिक, डिकेंटर और ग्लास के साथ उसे मारने के अपने विकल्पों पर विचार करती है, लेकिन इसहाक के लेंस में एक सुरक्षात्मक सॉफ्टवेयर है जो उसे संभावित हमले की आशंका करने की अनुमति देता है। वह एंटीवायरस रखता है और उसे छोड़ने की धमकी देता है जब तक कि एलिस अपनी बंदूक नहीं छोड़ देता। डॉक्टर उसे नहीं छोड़ते हैं और एलिस का कहना है कि वह मुखबिर था। इसहाक तब एलिस को बताता है कि वह हमेशा एलिस या मार्कस का क्लोन था। इस रहस्योद्घाटन के साथ एंटीवायरस उसे मार डालेगा क्योंकि यह वायरस से संक्रमित किसी भी चीज़ को नष्ट कर देगा। मूल एलिसिया व्हीलचेयर में एक बूढ़ी औरत है जो अपनी बीमारी के कारण जीवन से चूक गई थी। वह प्रकोप के लिए खुद को दोषी ठहराती है क्योंकि उसे लगा कि वह बहुत कमज़ोर है। वेस्कर प्रकट होता है और क्लेयर को बंदूक की नोक पर रखता है। चूँकि रेड क्वीन एक अम्ब्रेला कर्मचारी को नुकसान नहीं पहुँचा सकती है, एलिसिया वेस्कर को निकाल देती है, जिससे सिस्टम को एक दरवाज़ा नीचे पटकने और वेस्कर के पैर को अलग करने की अनुमति मिलती है। इसहाक दूर हो जाता है और एलिस डॉक्टर को क्लेयर छोड़ देता है। उसने अपने धोखे के लिए उसे सिर में गोली मार दी। जब वह मरने के लिए तैयार होता है तो एलिस अपने हाथ में डेटोनेटर के साथ वेस्कर को छोड़ देता है। मूल एलिस एलिस को बताती है कि यदि आप एंटीवायरस छोड़ते हैं तो यह वायरस से संक्रमित सभी जीवों को मार देगा। लेकिन एलिस उससे कहती है कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं है। एलिस और क्लेयर इसहाक के पीछे जाते हैं। जब वह एक मंच पर चढ़ता है तो वे उससे लड़ते हैं। एलिस लेजर ग्रिड में उसका पीछा करती है। इसहाक ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसकी अंगुलियों को अलग कर दिया, लेकिन एलिस इसहाक की जेब में एक ग्रेनेड से एक पिन खींचने का अवसर लेती है। यह उसकी तरफ़ उड़ जाता है। एलिस अपनी जेब से एंटीवायरस लेता है और उसे नीचे गिरा देता है। एलिस एंटीवायरस को छोड़ने के लिए बाहर जाती है क्योंकि समय समाप्त होने वाला है। वह उसे गिरा देती है लेकिन इसहाक उसे पकड़ लेता है। तभी इसहाक का क्लोन मरे हुए सेना के साथ आता है। वह मूल इसहाक को देखता है और अविश्वास में है कि वह स्वयं मूल नहीं है। क्लोन इसहाक क्लोन में मरे नहीं आँसू से पहले मूल इसहाक को मौत के घाट उतार देता है। मरे के पकड़ने से पहले एलिस एंटीवायरस को छोड़ देती है। सेकंड के भीतर उनमें से हर एक अच्छे के लिए मृत हो जाता है। वेस्कर डेटोनेटर से अपना अंगूठा लेता है, जिससे सुविधा को उड़ा दिया जाता है और उसे और एलिसिया को मार दिया जाता है। एलिस फिर गिर जाता है। एलिस क्लेयर को बताती है कि वह सफल हो गई है। एलिस सोचती है कि वह अभी भी कैसे जीवित है। रेड क्वीन का एक प्रक्षेपण एलिस को बताता है कि एंटीवायरस ने उसके शरीर में टी वायरस कोशिकाओं को नष्ट कर दिया, लेकिन उसकी स्वस्थ कोशिकाओं ने उसे जीवित रखा।
एलिस पूछती है कि रेड क्वीन ने उसे पहले यह क्यों नहीं बताया, और वह कहती है कि उसे यह जानने की ज़रूरत है कि एलिस बाकी मानवता के लिए खुद को बलिदान करने के लिए तैयार होगी। वह एलिस को दिखाती है कि एलिसिया के मरने से पहले उसने एलिस को देने के लिए अपनी यादें अपलोड की थी ताकि एलिस को वह जीवन याद रहे जो एलिसिया के पास अब हुआ करता था कि वह वह महिला है जो एलिसिया कभी नहीं हो सकती। अंतिम दृश्य में एलिस अकेले अपनी मोटरसाइकिल पर सवार होकर भाग जाती है। उनके वॉयस ओवर में कहा गया है कि एंटीवायरस को पूरी तरह से दुनिया भर में फैलने में सालों लग सकते हैं और उनका काम पूरा नहीं हुआ है। उसका पीछा तीन पंखों वाले राक्षस ऊपर की ओर उड़ते हुए करते हैं। एलिस बस मुस्कुराती है और सवारी करती रहती है।